स्टीम वॉल के ऊपर wcb लिखा रहता है, थंबनेल में भी ऑलरेडी दिखाया है, इसका क्या मतलब है पूरी जानकारी देंगे इस वीडियो में, तो बने रहिए वीडियो में अंत तक। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपका अपने YouTube channel technical Shadab sir में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए मेरी वॉल, स्टीम वॉल खासकर उनके अंदर लिखा रहता है वॉल के ऊपर wcb. इस वॉल का मेट्रोलॉजी से मतलब है, यानी कि उसका मटेरियल जो है वो wcb के अकॉर्डिंग। अब इस wcb का मतलब होता है यानी कि उसकी मटेरियल जो है वो कार्बन स्टील का है, यानी कि सी एस। तो मैं अगर यहाँ पे लिखूं कि ये मटेरियल मेरा सी एस का है। अब देखिए कुछ व्यक्ति, कुछ लोग हमारे सी एस को कार्बन स्टील लिखेंगे, कुछ कहेंगे कास्ट स्टील, तो कहेंगे कि दोनों ही एक ही बात है, यानी कि कार्बन स्टील जो है वो कास्ट स्टील का ही टाइप है। ये सी एस यानी कि कार्बन स्टील, इसका छोटा सा एग्जांपल मैं एक मोबाइल का देता हूं, यानी कि अगर किसी का मोबाइल सैमसंग का है तो वो हो गया सैमसंग एक कंपनी का। पूरा प्रॉपर नाम बताना हो तो यानी कि जैसे मेरा मोबाइल है सी सेवन प्रो, तो यानी कि ये इसका पूरा मॉडल हो जाता है। तो सी एस को मैंने लिखा कार्बन स्टील, और ये मेरा कार्बन स्टील निकल के आता है कास्ट स्टील से, यानी कि अगर किसी ने कास्ट स्टील लिखा और कार्बन स्टील लिखा, दोनों एक ही बात है। कार्बन स्टील अगर लिखेंगे तो पूरा मॉडल हो जाएगा। पूरा मॉडल लिखने के लिए cast steel A S T M A दो सौ सोलह, यानी कि ये एक मेट्रोलॉजी है जिसके अंदर कास्ट स्टील आता है और कास्ट स्टील का ही एक टाइप मेरा कार्बन स्टील हो जाता है। देखिए ये कुछ पद्धति आती है, अमेरिकन पद्धति होती है, एक पद्धति मेरी ए एस टी एम होती है। अब यहाँ पे चेंज हो सकता है, देखिए यहाँ पर दो सौ सोलह है, यहाँ पर एक सौ पाँच की भी आती है ये मटेरियल। हमारा जो wcb का मटेरियल होगा यानी कि कार्बन स्टील होगा वो ए एस टी एम दो सौ सोलह यानी कि ए दो सौ सोलह का एक टाइप होगा। अब इसके अंदर मेरी तीन पद्धति आती है, यानी कि W C B, W C A और wcc. वॉल के ऊपर wcc भी लिखा रह सकता है, डब्ल्यू सी ए भी लिखा रह सकता है और डब्ल्यू सी बी भी। अगर wcb लिखा है तो कार्बन स्टील यानी कि इसका एक टाइप है। इन तीनों की बात करूंगा तो यहां पर लिखा सकता है डब्ल्यू सी ए या wcc, ये तीनों भी हो सकते हैं। इन तीनों में डिफरेंस क्या होता है, इनमें कार्बन और मैग्नीज की परसेंटेज डिफरेंस हो जाती है, बाकी जितने भी केमिकल्स इसके कंपोजिशंस है वो सारे सेम रहते हैं। एक छोटा सा फिगर दिखाता हूं, उसमें सारे केमिकल मेरे दिए, ये देख लीजिएगा। इसमें सिर्फ क्या है कि कार्बन की परसेंटेज, यहां पर डब्ल्यू सी ए में कार्बन की परसेंटेज कितनी दी है, पॉइंट टू फाइव परसेंट, और यहां पर दी है मेरी पॉइंट थ्री जीरो परसेंट, और यहां पर फिर मेरी पॉइंट टू फाइव परसेंट आ गई है। इस तरह अगर मैं मैग्नीज की बात करूं तो मैग्नीज मेरा हो जाता है यहाँ पर ये पॉइंट सेवन जीरो परसेंट आ जाता है, ये वन परसेंट में आ जाता है और ये मेरा one point two zero percent आ जाता है।
आप फिगर भी देख सकते हैं। सिर्फ मैग्नीज और कार्बन की परसेंटेज डिफरेंट डिफरेंट होगी, बाकी सारे मटेरियल एक जैसे होंगे। W C A, W C B, W. अब इनमें प्रेशर और टेम्परेचर का डिफरेंस देखो आ जाता है। अगर मेरा कहीं पर ज्यादा ही हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर है किसी बॉयलर पर तो wcc की वॉल यूज करेंगे। लेकिन ज्यादातर क्या होता है कि नॉर्मल कंडीशन में कहीं पर भी बॉयलर में भी wcb की वॉल यूज करी जाती है। कहीं पर हाई प्रेशर का बॉयलर होता है तो वहां पर wcc की वॉल यूज कर सकते हैं, जहां पर wcb की वॉल काम नहीं कर रही है। और डब्ल्यूसीए यानी कि लो प्रेशर में काम आती है, कहीं पर वाटर का फ्लो लो होगा तो डब्ल्यूसीए की वॉल यूज कर सकते हैं। तो wcb या डब्ल्यूसीए या wcc इनका मटेरियल से संबंध होता है। वीडियो में इतना, अगर वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, जो चैनल में नहीं आया हो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट वीडियो फिर मिलते हैं। तब तक के लिए।